नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk Tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस video में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है जीके रिवीजन सीरीज, जिसमें हम संविधान के प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्नों को टॉपिक वाइज यहाँ पे कवर कर रहे हैं। आज का ये video आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके अंदर हम संविधान का एक ऐसा टॉपिक यहाँ पे कवर करने वाले हैं जहाँ से हर एग्जाम में आपसे क्वेश्चन बनता है। हम बात कर रहे हैं जो आपके संविधान के अंदर डीपीएसपी हैं, यानी कि directive principle of state policy, Hindi में जिनको राज्य के नीति निदेशक तत्व बोले जाते हैं। भाग चार में है ये संविधान के आर्टिकल 36 से लेके इक्यावन तक इनके बारे में बताया गया है। इनको लेकर के हम तीन चीजें यहां पर कवर करेंगे। पहली चीज, इससे जो जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं वो सारे हम कवर करेंगे जैसा हर video में करते हैं। दूसरा, आपसे क्वेश्चन बनता है डीपीएसपी और मौलिक अधिकारों में क्या डिफरेंस है, तो उसको मैं आपको पूरा डिटेल में बताते हुए चलूंगा। और तीसरा इंपॉर्टेंट, इसके बीच के जो आर्टिकल्स हैं वो पूछ लेता है आपसे, बताइए समान नागरिक संहिता किस में है, पर्यावरण के लिए किससे रिलेटेड है, कौन सा आर्टिकल है। तो सारे आर्टिकल 36 से लेके इक्यावन तक सारे आर्टिकल मैं आपको डिटेल में समझाते हुए यहां पर चलूंगा। इन तीन चीजों को कवर करने के बाद डीपीएसपी से आपका कोई भी क्वेश्चन हो कभी भी गलत नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। ये हमारा संविधान का बारहवां भाग है। अगर आपने इसके प्रीवियस पार्ट्स को नहीं देखा, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करेंगे। पहला प्रश्न है हमारा, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य क्या है? तो इनको शामिल करने का उद्देश्य है सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। जो डीपीएसपी होते हैं, ठीक है, मैं इनको डीपीएसपी ही बोलूंगा शॉर्ट में, पूरा नाम आप सभी जानते हैं, राज्य के नीति निदेशक तत्व या directive principle of state policy. जो ये डीपीएसपी होते हैं, इनका जो मेन उद्देश्य है सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना, यानी कि कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना इसका मेन उद्देश्य है। और उसके लिए क्या आवश्यक है? सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र। ठीक है, चलिए कौन से भाग में है, कहां से कहां तक है, वो मैं आपको बता चुका हूं। आगे हम सभी आर्टिकल्स को डिटेल में पढ़ेंगे, क्वेश्चन के साथ साथ एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का उद्देश्य नहीं है? कौन कौन से उद्देश्य हैं, पहले उनको देखते हैं। एक, कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, यह डीपीएसपी का उद्देश्य है। सामाजिक आर्थिक न्याय को सुनिश्चित करना, यह भी डीपीएसपी का उद्देश्य है। एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना, यह इसका उद्देश्य नहीं है। ठीक है, डीपीएसपी का उद्देश्य है एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करना। तो ऑप्शन सी यहां पर हमारा सही आंसर है, यह डीपीएसपी का उद्देश्य नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है। जैसे मैंने आपको बोला था कि हम एक टॉपिक इसे भी कवर करेंगे, डिफरेंस पूछा जाता है। अब मैं आपको पूरा डिटेल में इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है वो मैं आपको बताऊंगा। पहले क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। देखिए, नीति निदेशक तत्व और मौलिक अधिकारों में जो बेसिक डिफरेंस है वो आपसे पूछा जाता है, और वो ये है कि निदेशक जो सिद्धांत हैं वो प्रवर्तनीय नहीं है, जबकि मौलिक अधिकार प्रवर्तनीय है। इसका मतलब ये है कि अगर आपके जो नीति निदेशक सिद्धांत हैं, जो इसके अंदर बातें कही गई हैं, अगर सरकार आपको वो चीज़ें नहीं दे रही हैं, जैसे इसके अंदर लिखा है कि समान वेतन मिलेगा समान कार्य के लिए स्त्री और पुरुषों को, इसमें लिखा है कि समान नागरिक संहिता होगी, अगर वो आपको नहीं मिल रही है तो आप इनके लिए कोर्ट नहीं जा सकते, कोर्ट के द्वारा आप इनको लागू नहीं करवा सकते। ठीक है, तो ये प्रवर्तनीय नहीं है। मौलिक अधिकार प्रवर्तनीय है, यानी कि अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता है आप कोर्ट जा सकते हैं, वहां से आप उनको लागू करवा सकते हैं। ये था इनका बेसिक डिफरेंस। अब हम देखते हैं इनके अंदर और क्या-क्या डिफरेंस है। जैसा आप यहां पर देख सकते हैं, मौलिक अधिकार की बात करें तो मौलिक अधिकार नकारात्मक होते हैं, यानी कि ये कुछ मसलों पर, कुछ टॉपिक्स पर राज्य के कार्य करने से उस पर प्रतिबंधित करते हैं। यानी कि अब इसको राज्य की दृष्टि से देखिए, राज्य अगर कुछ करना चाहता है तो ये उसके कार्यों पर प्रतिबंध लगाता है। राज्य को देखना होता है कि हम किसी के मौलिक अधिकारों का हनन तो नहीं कर रहे, अगर हम ये काम करने जा रहे हैं तो उसे सारी चीजें देखनी होती हैं। ठीक है, दूसरी तरफ अगर हम नीति निदेशक तत्वों की बात करें, ये सकारात्मक होते हैं। राज्य के लिए यहाँ पर सारी चीजें लिखी होती हैं कि आपको क्या-क्या चीजें यहाँ पर करनी है। आप जो भी काम करना चाहें डीपीएसपी की मदद से उनको और अच्छे तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर सारे उद्देश्य लिखे गए हैं डीपीएसपी में कि एक राज्य सरकार को क्या-क्या करना चाहिए। ठीक है, और मौलिक अधिकार में यह लिखा है कि राज्य सरकार को क्या-क्या नहीं करना चाहिए, उसे लोगों की स्वतंत्रता का ख्याल रखना चाहिए, उनका हनन नहीं करना चाहिए। तो इस तरीके से मौलिक अधिकार नकारात्मक हैं राज्य सरकार की दृष्टि से, ठीक है, वो उसकी शक्तियों को कंट्रोल करते हैं। नीति निदेशक तत्व उसकी शक्तियों को बढ़ाते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहां पर, देखिए मौलिक अधिकार जो होते हैं ये न्याय उचित होते हैं, यानी कि इनके हनन होने पर न्यायालय के द्वारा इन्हें लागू कराया जा सकता है, जैसे मैंने आपको बोला। दूसरी तरफ अगर आप निदेशक तत्वों को देखें, ये गैर न्यायोचित होते हैं, इन्हें कानूनी रूप से न्यायालय के द्वारा लागू नहीं करवाया जा सकता। जैसे अगर मान लीजिए अभी गोवा के अंदर, केवल भारत में गोवा के अंदर समान नागरिक संहिता है, हमारे राज्य में नहीं है, आप कोर्ट नहीं जा सकते कि हमारे राज्य में भी समान नागरिक संहिता लागू होनी चाहिए, नहीं, ये नीति निदेशक तत्व के अंडर आता है, ये राज्य सरकार कर सकती है जब उसको सही लगेगा, कोर्ट इसमें कुछ भी नहीं कर सकता। तीसरे बिंदु पे आते हैं, इनका उद्देश्य देश में लोकतांत्रिक राजनैतिक व्यवस्था स्थापित करना है। किसका? मौलिक अधिकारों का। मौलिक मूल अधिकार या मौलिक अधिकार हमारे जो कहते हैं कि लोकतांत्रिक राजनैतिक व्यवस्था स्थापित हो। इसके उलट अगर आप नीति निदेशक तत्वों को देखेंगे तो इनका उद्देश्य है सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना यहां पर करना। वो कहता है किस चीज की? लोकतांत्रिक राजनीतिक, ये कहता है सामाजिक और आर्थिक। ठीक है, लोकतांत्रिक आप समझ सकते हैं मूल अधिकारों से कि सबको बराबर का हिस्सा मिलना चाहिए, सबके अधिकार बराबर हैं, इस तरीके से, तो वो लोकतांत्रिक है। डीपीएसपी आर्थिक और सामाजिक की बात करते हैं। ठीक है, इसके अलावा चौथा पॉइंट देखिए, ये कानूनी रूप से मान्य होते हैं। जो मूल अधिकार हैं ये कानूनी रूप से मान्य होते हैं, जबकि जो नीति निदेशक तत्व हैं ये नैतिक रूप से और राजनैतिक रूप से मान्यता इनकी होती है। इसका मतलब क्या है? जैसे हमने बात करी मूल अधिकार कानूनी रूप से मान्य है, यानी कि ये सबके अधिकार हैं, सबको कानूनी रूप से ये मिले हुए हैं, इनका आप हनन नहीं कर सकते। लेकिन जो नीट डीपीएसपी हैं आपके, ये क्या है? नैतिक मान्यता इनको मिली हुई है, यानी कि राज्य का ये नैतिक काम है कि उसे ये सारी चीजें अपने नागरिकों को देनी चाहिए। जैसे उसके अंदर लिखा गया है कि सभी लोगों को उनके व्यवसाय के लिए एक उचित माहौल देना, उनके, उनके वेतन को सही से देना, उनके लिए समान आय की व्यवस्था करना, असमानता को दूर करना, ये सारे क्या हैं? नैतिक जिम्मेदारी है किसी भी राज्य के। तो ये डीपीएसपी में आता है। पांचवा पॉइंट कहता है कि ये व्यक्तिगत कल्याण को प्रोत्साहन देते हैं। जो मूल अधिकार हैं, मौलिक अधिकार हैं, ये व्यक्तिगत कल्याण को प्रोत्साहन देते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति के अपने हैं, ये उसकी स्वतंत्रता को सुरक्षित करते हैं। जबकि डीपीएस की, डीपीएसपी की बात करें तो ये पूरे समुदाय के कल्याण को प्रोत्साहित करते हैं, यानी कि अगर किसी व्यक्ति के एक उसके मूल अधिकार का हनन होता है, कोर्ट उसको लागू करवा देता है, तो किसका फायदा हुआ? केवल उस व्यक्ति का। अगर राज्य सरकार किसी डीपीएसपी के पॉइंट को लागू कर देती है तो पूरे समाज का उससे फायदा हो जाता है। ठीक है, जैसे ग्राम पंचायत का गठन करना, तो पूरे समुदाय को फायदा होगा, किसी एक व्यक्ति को फायदा नहीं होगा। तो डीपीएसपी समुदाय के कल्याण को प्रोत्साहित करता है, जबकि मूल अधिकार एक व्यक्तिगत को करता है। ठीक है, छठा पॉइंट जो है, इनको लागू करने के लिए विधान की आवश्यकता नहीं होती, ये स्वतः लागू होते हैं। जब से हमारा संविधान लागू है सभी को मौलिक अधिकार मिले हुए हैं, इनको लागू करने के लिए अलग सा कोई कानून नहीं बनाना पड़ता, ये खुद से लागू हैं। जबकि डीपीएसपी की बात करें तो आपको जो भी नई चीज लानी होगी, जैसे अगर आप समान नागरिक संहिता लाते हैं, डीपीएसपी का पार्ट है, तो आपको पहले कानून बनाना होगा, तो इनके लिए विधान की आवश्यकता होती है, ये खुद से लागू नहीं होते। ठीक है, जो आखिरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि न्यायालय इस बात के लिए बाध्य है कि किसी भी मूल अधिकार के हनन की विधि को वो गैर संवैधानिक और अवैध घोषित कर दे। यानी कि अगर मूल अधिकारों के खिलाफ कोई भी चीज होती है तो वो उसको क्या घोषित कर दे, अवैध घोषित कर दे और असंवैधानिक घोषित कर दे। जबकि नीति निदेशक तत्वों की अगर हम बात करते हैं, इनका अगर कोई उल्लंघन करता है तो किसी भी विधि को न्यायालय असंवैधानिक और अघोषित अवैध घोषित नहीं कर सकता है, ठीक है। तो इसको आपको याद करना है। हाँ, इनका जो कानून बना है डीपीएसपी को लेकर के, जैसे मान लीजिए समान नागरिक संहिता किसी राज्य ने लागू कर दिया, वो जो कानून बना है उसको लेकर चुनौती दी जा सकती है कि ये सही है या गलत है, लेकिन उनको प्रभावी करने के लिए कि आपको ये देना ही होगा या आप इसे नहीं दे सकते, उसको आप चुनौती नहीं दे सकते। तो ये बेसिक डिफरेंस नीति निदेशक तत्व और मौलिक अधिकारों में मैंने आपको बताया। थोड़ा सा लंबा एक्सप्लेनेशन था, लेकिन अब हम जब आगे इन चीज़ों को कवर करेंगे आपकी सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो इस सीरीज से आपका यही फायदा होता है कि आपका थ्योरी का पार्ट एमसीक्यू के साथ कवर हो जाता है और ये एमसीक्यू सारे प्रीवियस ईयर के हैं। चलिए नेक्स्ट है निदेशक तत्व क्या है। अब मैंने आपको पूरी एक्सप्लेनेशन दे दी, आप आसानी से बता देंगे जो निदेशक होते हैं, जो डीपीएसपी है, ये अवाद योग्य है, इनको लेकर वाद विवाद नहीं किया जा सकता, आप कोर्ट नहीं जा सकते, मौलिक अधिकार हमारे वाद योग्य हैं, ठीक है। नीति निदेशक तत्व अवाद योग्य हैं, इसीलिए मैंने आपको पूरा एक्सप्लेनेशन यहां पर दी। अब देखिए अगला प्रश्न क्या कहता है। Bharat ka snvidhan के भाग चार में अंतर्विष्ट प्रावधानों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। अब देखिए आप पढ़िए, पूरी थ्योरी आप समझ चुके हैं। ये न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय होंगे, डीपीएसपी की बात हो रही है तो ये तो गलत हो गया, न्यायालय तो करते ही नहीं है, वे किसी भी न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, ये वाला पॉइंट सही है, ठीक है। इस भाग में अधिकथित सिद्धांत राज्य के द्वारा कानून बनाने को प्रभावित कर देंगे, तो ये वाला पॉइंट भी यहां पर सही है। यानी कि जो डीपीएसपी के अंदर उद्देश्य दिए गए हैं इन्हीं को ध्यान में रखकर तो कोई भी सरकार कानून बनाती है कि उन्हें इन आदर्शों को पूरा करना है, तभी तो एक कल्याणकारी राज्य कोई स्थापना होगी। तो ये जो सिद्धांत हैं ये राज्य के कानून को प्रभावित करते हैं, ठीक है, किस तरीके से इनको लागू किया जा सके। तो सेकंड और थर्ड आपका यहां पर सही है। पूरी थ्योरी आपने पढ़ ली और उनसे क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं आपको ये भी पता चल जाता है कि जो थ्योरी हमने पढ़ी, जो एक्सप्लेनेशन हमने पढ़ी, क्या वो हमारे काम की भी है या नहीं है। तो आप देख सकते हैं इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं। तो केवल यहां पर आपका कौन सा सही है, दूसरा और तीसरा ऑप्शन यहां पर आपका सही है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के संविधान में किसमें है? देखिए अब ये क्वेश्चन को लेकर एक डाउट आपको यहां पर याद करना होगा, ठीक है, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, मैं आपको दोनों आंसर बताता हूं। देखिए कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का जो समावेश किया गया है ये नीति निदेशक तत्व और भारत की प्रस्तावना है जो संविधान की, दोनों में किया गया है। अगर आपको ऑप्शन में दोनों दिख जाते हैं तो आप निदेशक तत्वों को ही चूज करेंगे, ठीक है। अगर ऑप्शन में होता है, ये भी है ऑप्शन में, प्रस्तावना भी है, और एक और ऑप्शन है कि आप दोनों को चूज कर सकते हैं, तब आप दोनों को चूज करेंगे। लेकिन दोनों में से एक को अगर चुनना हो तो आप निदेशक तत्वों को चूज करेंगे, क्योंकि हमारा समाज या हमारा पूरा संविधान किस तरीके से है वो सारी बातें कहाँ लिखी गई हैं, जो हमारा संविधान उद्देशित करता है कि ऐसा ऐसा समाज होना चाहिए, वो सारी बातें प्रस्तावना में लिखी गई हैं। और वैसा समाज बनाने के लिए क्या-क्या करना चाहिए वो सब नीति निदेशक तत्वों में लिखा गया है। तो दोनों इसके सही हैं, लेकिन ज्यादा सही आंसर क्या है, नीति निदेशक तत्व। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। आगे ये चीजें आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएंगी। नेक्स्ट है हमारा, संविधान का कौन सा भाग कल्याणकारी राज्य का आदर्श घोषित करता है? तो कौन सा भाग है, अभी मैंने आपको बताया डीपीएसपी, ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत बार ये क्वेश्चन बनता है, भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार कहां पाया जाता है? अब यहां पर ऑप्शन है आपका कि आप दोनों को चूज कर सकते हैं, इसको भी और इसको भी, तो हम इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे, ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तब आपको केवल निदेशक तत्वों को नहीं चूज करना, साथ में इसके प्रस्तावना को भी लेना है अगर ले सकते हैं, वो ऑप्शन देता है अगर इस प्रकार का, ठीक है। राज्य के नीति निदेशक तत्व सहज अध्ययन के लिए निम्न में से कौन से भागों में विभाजित किए जा सकते हैं? देखिए नीति निदेशक तत्वों को अलग-अलग प्रकार से वर्गीकृत किया गया है, जिसमें तीन महत्वपूर्ण हैं। एक है आपका समाजवादी सिद्धांत, उदारवादी, उदार भौतिकवादी और गांधीवादी। तो इन तीन वर्गों में आप इनको विभाजित कर सकते हैं, ठीक है। तो उपयुक्त सभी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। समाजवादी सिद्धांतों की बात करें तो कौन-कौन से आर्टिकल इसके अंतर्गत आते हैं? आर्टिकल 38, 39, इसके अलावा 41, 42, 43 और 47, ये सारे आपके सामाजिक या समाजवादी के अंतर्गत आते हैं। इनमें क्या-क्या बातें हैं वो हम अभी आगे देखेंगे, ठीक है। गांधीवादी की बात करें तो आर्टिकल 40, 43, 46 और 48 और साथ में 47, वो भी गांधीवादी के अंतर्गत आता है। हालांकि इतनी डिटेल में नहीं जाता कौन सा आर्टिकल सामाजिक सिद्धांत है, कौन सा गांधीवादी सिद्धांत है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूं ताकि आपको याद रहे। क्या याद रहे कि इनका विभाजन तीन में किया गया है, समाजवादी, उदार भौतिकवादी और गांधीवादी। उदार भौतिकतावादी के अंदर आपका आर्टिकल 44, 45, 48, 49, 50, 51 ये आते हैं। तो बस इतना आपको याद करना है, ठीक है।
भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निदेशक तत्वों की प्रेरणा हमें किस संविधान से प्राप्त हुई है? तो कहां से लिए हैं हमने नीति निदेशक सिद्धांत? ये लिए हैं आयरलैंड के संविधान से। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर होगा। हमारे संविधान के भाग चार में है और आर्टिकल 36 से लेकर इक्यावन तक ये बताए गए हैं, ठीक है। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्वों को निम्न में से किस देश के संविधान से लिया गया है? तो कहां से लिया है? अभी हमने देखा आयरलैंड के संविधान से लिया है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का विचार कहां से है? वही क्वेश्चन और कितनी बार आया है, आपको बस आयरलैंड ढूंढना है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। नीति निदेशक सिद्धांत कैसे हैं तो पूरा मैं आपको समझा चुका हूं, बहुत बार ये क्वेश्चन बनता है, ये वाद योग्य नहीं है। क्यों नहीं है वो भी मैं आपको ऊपर समझा चुका हूं, ठीक है, कि ये राज्य के ऊपर डिपेंड करता है। जिस राज्य के अंदर जैसे संसाधन होंगे, जैसी सुविधा होगी, जैसा वहां का समाज होगा, उसके आधार पर यह डिपेंड करता है कि वो राज्य इन आदर्शों में से किस किस को अपने नागरिकों को देना चाहता है या नहीं देना चाहता है या दे सकता है। तो वो सारे क्या हैं, राज्य के ऊपर डिपेंड करते हैं, तो ये वाद योग्य नहीं है। जो वाद योग्य है वो मौलिक अधिकार है, ठीक है। भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश के शासन के लिए आधारभूत है? तो देश के शासन के लिए आधारभूत है राज्य के नीति निदेशक तत्व। जैसे मैंने आपको ऊपर बताया कि ये देश के शासन के लिए मूल आधार हैं। ये निश्चय क्या करते हैं, विधि बनाने में इन सिद्धांतों को लागू करना होता है। अगर कोई भी सरकार हो, चाहे राज्य सरकार हो, केंद्र सरकार हो, उनका मेन उद्देश्य यही होता है, वो जो भी कानून बनाते हैं कि इनको लागू कैसे किया जा सके। इन्हीं को अगर लागू कर देंगे तो ये सारे लागू करने के बाद क्या होगा, इनका मेन उद्देश्य क्या है, कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। ये सारे लागू हो जाएंगे तो समाज क्या हो जाएगा, कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित हो जाएगा, सभी लोगों को समान अधिकार यहां पर मिल जाएंगे। तो ये हमारे देश के शासन के लिए आधारभूत हैं, इसे आपको याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अंतर्गत धन का केंद्रीकरण किसका उल्लंघन करता है? तो धन का केंद्रीकरण करना ये करता है डीपीएसपी का उल्लंघन, क्योंकि डीपीएसपी साफ कहता है कि समाज के अंदर असमानता नहीं होनी चाहिए, समान जो काम के लिए समान वेतन दिया जाना चाहिए, सबको समान वेतन मिलना चाहिए, सारी व्यवस्था तो डीपीएसपी करता है। अगर आप धन का केंद्रीकरण कर देंगे तो आप सीधा-सीधा डीपीएसपी का उल्लंघन यहां पर कर रहे हैं, ठीक है। समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया है एक किसके अंग के रूप में, तो डीपीएसपी के अंग के रूप में। डीपीएसपी के अंदर ये व्यवस्था करी गई है कि समान कार्य के लिए चाहे वो स्त्री करती है या पुरुष करता है, उसके लिए उनको समान वेतन दिया जाना चाहिए। ये व्यवस्था आपके आर्टिकल 39 में करी गई है। अभी हम पूरा मैं आपको बताऊंगा, 36 से लेकर के 51 तक सभी आर्टिकल डिटेल में और सिंपल भाषा में मैं आपको बताते हुए चलूंगा, ठीक है। देखिए कितनी बार आया है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है? तो कौन इनमें से एक मौलिक अधिकार नहीं है? आप आसानी से बता देंगे, समान काम के लिए समान वेतन, ये क्या है? ये डीपीएसपी है, ठीक है। ऐसा राज्य को करना चाहिए, ये मौलिक अधिकार नहीं है कि ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है। तो ये डीपीएसपी का पार्ट है, बाकी सारे आपके मौलिक अधिकार हैं। भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था करी गई है? तो पंचायती राज प्रणाली कहाँ पर है? तो ये आपके डीपीएसपी के अंदर है। जो आर्टिकल 40 है ये राज्य सरकार को आदेश देता है या उनको निर्देश देता है कि आपको ग्राम पंचायतों का गठन करना चाहिए, और फिर राज्य सरकार के ऊपर डिपेंड है, वो जहां चाहे उनका गठन कर सकती है, ठीक है, कि राज्य के अंदर पंचायतें होंगी या नहीं होंगी। तो ये किसका पार्ट है? ये डीपीएसपी का पार्ट है, ठीक है, पंचायती राज प्रणाली। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद पंचायत के गठन के लिए राज्य सरकारों को निर्देश देता है? तो कौन सा अनुच्छेद है? आर्टिकल 40, जैसे मैंने आपको भी बताया, ठीक है, आर्टिकल 40। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में अनुच्छेदों में से कौन राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों को संगठित करने के लिए निर्देशित करता है? वही क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा चेंज कर देता है। कितनी बार आया है? कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल 40। आर्टिकल 40 कहता है कि ग्राम पंचायतों का राज्य सरकार को गठन करना चाहिए और उनको आवश्यक शक्तियां प्रदान करनी चाहिए जिससे वो एक स्वयं संस्था के रूप में काम कर सके, ठीक है, यानी कि एक स्वतंत्र इकाई के रूप में वो अपना काम कर सके, अपने क्षेत्र के लिए काम कर सके। ये कहता है आर्टिकल 40। Bharat ka snvidhan के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का गठन क्या है? तो अभी हमने देखा ग्राम पंचायतों का गठन एक निदेशक सिद्धांत है, यानी डीपीएसपी का पार्ट है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, यहां पर आपको सूची एक को सूची दो के साथ मिलाना है। एक तरफ आपको कुछ बातें बताई गई हैं और दूसरी तरफ आर्टिकल दिए गए हैं कि ये कौन से आर्टिकल में आते हैं, और यहीं पर मैं आपको आर्टिकल 36 से लेकर 51 तक सारे एक साथ एक्सप्लेन यहां पर करूंगा। बिल्कुल सिंपल भाषा में आपको एक एक आर्टिकल याद हो जाएगा। तो पहले इसको कर लेते हैं। ग्राम पंचायत का गठन हमने बात कर ली है, यह आपके आर्टिकल 40 में आता है। समान आचार संहिता, तो ये आपके समान नंबर में आता है, इसके नंबर भी समान ही है, 44 में आता है, फोर फोर में, ठीक है, और भाग भी 4 ही है, ठीक है, तो समान आचार संहिता में सब कुछ समान है। कृषि एवं पशुपालन ये आपके आर्टिकल 48 में आता है। न्यायपालिका और कार्यपालिका का पृथकीकरण ये आपके आर्टिकल 50 में आता है। और अंतर्राष्ट्रीय शांति का विकास ये आपके आर्टिकल 51 में आता है। इसको आपको याद करना है, ये आपसे पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक एक करके जितने भी आपके इंपॉर्टेंट जो डीपीएसपी हैं सारे को यहाँ पर मैं आपको कवर कराता हूँ, ठीक है।
जैसा आप यहां पर देख सकते हैं आर्टिकल 36 ये कहता है राज्य की परिभाषा को, ठीक है, यानी कि जो अनुच्छेद 36 है डीपीएसपी का पहला आर्टिकल, इसके अंदर राज्य की परिभाषा दी गई है। इसके अनुसार राज्य से मतलब है केंद्र सरकार हो, चाहे राज्य सरकार हो, चाहे संसद हो, विधानमंडल हो, इसके अलावा कोई भी ऐसा संगठन जो सरकार के अधीन हो, चाहे राज्य सरकार हो केंद्र सरकार हो, वो सब राज्य माने जाते हैं, ठीक है। तो राज्य की परिभाषा आर्टिकल 36 में है। दूसरा आर्टिकल आप यहां पर देख सकते हैं कि इस भाग में समाहित सिद्धांतों को लागू करना, ये आर्टिकल 37 कहता है। यानी कि आर्टिकल 37 ये कहता है कि जो नीति निदेशक तत्व हैं ये इनको लागू करना राज्य सरकार का काम होगा, ये किसी भी न्यायालय के द्वारा लागू नहीं किए जा सकते। तो ये कौन सी बात जो हम ऊपर पढ़ते हुए आ रहे हैं ना कि नीति निदेशक तत्व कोर्ट के द्वारा लागू नहीं किए जा सकते, वो आर्टिकल 37 कहता है। ये काम किसका है? राज्य सरकारों का है, कोर्ट इनको लागू नहीं कर सकता, ठीक है। आर्टिकल 38 कहता है कि राज्य के द्वारा जन कल्याण के लिए सामाजिक व्यवस्था को बढ़ावा देना, ये कहता है आर्टिकल 38, यानी कि लोक कल्याण के लिए सामाजिक व्यवस्था को बनाना, असमानताओं को समाज के अंदर से दूर करना, तो ये कौन कहता है? आर्टिकल 38। इसके बाद आता है आपका आर्टिकल 39, राज्य के द्वारा अनुसरण किए जाने वाले कुछ नीति सिद्धांत। इसके अंदर आर्टिकल 39 के अंदर कुछ बातें लिखी गई हैं कि राज्य को इन इन चीज़ों का पालन करना चाहिए। पहली बात इसके अंदर लिखी है कि सभी नागरिकों को आजीविका के पर्याप्त साधन मिलने चाहिए। दूसरी बात लिखी है कि जो भी इसके अंदर हमारे फिजिकल जो संसाधन हैं उनका समान रूप से वितरण होना चाहिए, सभी नागरिकों को उसका समान जो हित है वो मिलना चाहिए। तीसरा जो इसका भाग कहता है आर्टिकल 39 के अंदर ही ये लिखा गया है कि जो धन है उसके केंद्रण को आपको रोकना होगा। जो हमने ऊपर बात करी थी कि डीपीएसपी का उल्लंघन हो जाएगा, वो 39 के अंदर लिखी गई है। इसके अलावा 39 में ही लिखा गया है कि पुरुष और स्त्रियों को समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाएगा, ये भी इसी 39 के अंदर लिखा गया है, जहां पर उसे कुछ प्रिंसिपल दिए गए हैं, तो ये आपको याद करना है। फिर आता है आर्टिकल 39 ए, ये कहता है समान न्याय और निशुल्क कानूनी सहायता। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बनता है, आगे भी हम कवर करेंगे कि निशुल्क कानूनी सहायता कौन से आर्टिकल में है, तो 39 ए के अंदर है, इसे आपको याद करना है, ठीक है। जो गरीब हैं, गरीबों को निशुल्क में विधिक सहायता प्रोवाइड करवाना कौन से आर्टिकल में लिखा गया है, 39 ए में लिखा गया है। आर्टिकल 40 हम कर चुके हैं, ग्राम पंचायतों का संगठन करना।
आर्टिकल 41 कहता है कुछ मामलों में काम का अधिकार, शिक्षा का अधिकार और सार्वजनिक सहायता उनको देना। राज्य सरकार का ये काम है कि कोई भी व्यक्ति, जैसे कोई अगर शिक्षा नहीं मिल पा रही है तो उसको शिक्षा दें, कोई अगर बेकार है तो उसको रोजगार दें, कोई अगर बुढ़ापे में है काम नहीं कर सकता है तो उनको विशेष सुविधाएँ दे, उनके लिए संरक्षित करे उनके अधिकारों को। ये काम है किसका? राज्य सरकार का। तो जैसा हमने लिखा है ना, कुछ मामलों में काम का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, सार्वजनिक सहायता, ये उनको देने का काम सरकार को करना चाहिए। ये कहता है आर्टिकल 41। फिर आते हैं आर्टिकल 42 पर। ये कहता है न्यायोचित एवं मानवीय कार्य दशाओं एवं मातृत्व सहायता के लिए प्रावधान करना, यानी कि ऐसे जो काम है न्याय संगत हो, मनोचित दशाएँ वहाँ पर हो, काम करने के लिए उपयुक्त माहौल दिया जाए और महिलाओं को मातृत्व सहायता वहाँ पर दिया जाए, ठीक है, उनके प्रसव के समय। तो ये कहता है आर्टिकल 42। क्वेश्चन बन सकता है कि काम के लिए मानवोचित दशाएँ बनाने का सिद्धांत किसमें है? 42 में है। फिर आते हैं 43 पर। 43 कहता है कर्मचारियों को निर्वाह वेतन आदि यहाँ पर देना। 43 के अंदर आता है कि जो राज्य के कर्मचारी हैं उनको मजदूरी देना, उनके जीवन स्तर को बढ़ाना और अच्छे तरीके से। इसके अलावा 43 में ही आता है कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन देना। अगर आपसे क्वेश्चन बने कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन देना डीपीएसपी के कौन से आर्टिकल में है, आप 43 को बताएँगे। 43 के अंदर एक और आर्टिकल है 43 ए, ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण आर्टिकल है, अभी आप आगे देखेंगे। ये कहता है उद्योगों के प्रबंधन में कर्मचारियों की सहभागिता। जो उद्योग हैं वहां का जो भी मैनेजमेंट है वहां पर कर्मचारियों का भी उनका हिस्सा होना चाहिए, उनकी सहभागिता होनी चाहिए। कौन कहता है? आर्टिकल 43 ए इसको कहता है। और 43 बी भी है, ये सहकारी समितियों को प्रोत्साहन देता है। ये क्वेश्चन पेपर में बना था पिछले साल Uttarakhand में, सहकारी समितियों से संबंधित या उनको प्रोत्साहन के लिए कौन सा डीपीएसपी है? 43 बी है। 44 हम पढ़ चुके हैं, समान नागरिक संहिता है। 45 की बात करते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। बालपन, पूर्व देखभाल और 6 वर्ष से कम आयु के बच्चों की शिक्षा, ये कहता है आर्टिकल 45। पहले शुरुआत में आर्टिकल 45 के अंदर ये प्रावधान था कि 14 वर्ष के जो बच्चे हैं, 14 वर्ष तक के बच्चे, उनको फ्री शिक्षा और अनिवार्य शिक्षा दी जाए। लेकिन आप जानते हैं छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में हुआ और इसको डीपीएसपी से हटाकर मूल अधिकार बना दिया गया। तो अब 45 क्या कहता है? 45 ये कहता है कि 6 साल से जो बच्चे कम हैं, 6 साल तक के बच्चे, उनको यहाँ पर शिक्षा दी जाए और उनका अच्छे तरीके से देखभाल की जाए, ठीक है।
46 पे आते हैं। अनुचित जो अनुसूचित जाति जनजाति हैं, कमजोर वर्ग हैं, उनके शैक्षिक और आर्थिक हितों को बढ़ावा दिया जाए, ये 46 कहता है। 47 पर आ जाइए। पोषाहार का स्तर बढ़ाने, जीवन स्तर सुधारने, जन स्वास्थ्य की स्थिति बेहतर करने के लिए सरकार का कर्तव्य है, यानी कि स्वास्थ्य सुविधाएं अच्छी करनी चाहिए, ये 47 कहता है। 48 कहता है कृषि एवं पशुपालन का संगठन करना चाहिए यहाँ पर, यानी कि जो कृषि और पशुपालन है इनको आधुनिक और वैज्ञानिक प्रणालियों से इनको करना, कृषि को करना, पशुपालन के लिए उनको और अच्छे तरीके से सुविधाएँ देना, उनको अच्छा आहार देना, उनके वध को खत्म करने की कोशिश करना, ठीक है, यानी कि उनका वध ना हो ऐसा प्रावधान बनाना, ये सब किस में आता है? 48 में आता है, पूछा जाता है। 48 ए भी है, ये पर्यावरण संरक्षण और संवर्धन के रिलेटेड है, यानी कि पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए और वन्य जीवों की रक्षा के लिए कौन सा आर्टिकल है? 48 ए है, इसे आपको याद करना है, ठीक है। फिर आता है 49, 49, 50 और 51, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 49 कहता है स्मारकों और राष्ट्रीय महत्व के स्थानों के और वस्तुओं का संरक्षण करना, यानी कि जो हमारी प्राचीन विरासतें हैं उनका आपको संरक्षण करना होगा, उनका आपको ध्यान रखना होगा, आप उनको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। ये भी हमारा डीपीएसपी में आता है कि राष्ट्र महत्व जिनको घोषित किया गया है, चाहे वो हमारी कलात्मक रूप से हो, चाहे ऐतिहासिक रूप से हो, स्मारक हो या कोई जगह हो, उनका संरक्षण करना चाहिए राज्य सरकारों को, ठीक है। इसके बाद आता है 50, ये न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करता है। क्वेश्चन बनता है न्यायपालिका को कार्यपालिका से कौन सा आर्टिकल अलग करता है? 50 करता है। और लास्ट में आता है 51, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को प्रोत्साहन देने की बात करी गई है कि जो भी राज्य होगा, यानी कि राज्य से मतलब मैं आपको बता चुका हूं, राज्य सरकार, केंद्र सरकार, सारी सरकारें, ठीक है, तो राज्य का काम है वो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को यहां पर प्रोत्साहन दे। तो ये सभी डीपीएसपी जो मैंने आपको एक एक आर्टिकल करके समझाए, सिंपल भाषा में इनको मैंने समझाने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूं एक एक आर्टिकल आपका क्लियर हो गया होगा। हमने दो चीजें तो कवर कर दी, अब डिफरेंस मैंने आपको बता दिया, सारे आर्टिकल बता दिए। अब देखिए सारे जो आगे क्वेश्चन बनेंगे सारे आपसे कितने इजीली उनके आंसर आप टिक कर पाएंगे, इससे बाहर अब कभी यहां पर क्वेश्चन नहीं जाता है। देखिए नेक्स्ट है, फिर से मिलान करना है। आर्टिकल 40 में क्या कहता है? ग्राम पंचायतों का गठन करना। 41 में क्या कहता है? आर्टिकल 41 में हमने अभी इसको देखा, आर्टिकल 41 कहता है कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता का अधिकार उनको देना, यानी कि यहां पर आपका आ जाएगा काम का अधिकार, ऑप्शन हमारा हो जाएगा यहां पर ये वाला, ठीक है, इसके सामने वाला। 44 की बात करें तो इस समान नागरिक संहिता की बात करता है और 48 में बात करें तो कृषि एवं पशुपालन का ये यहाँ पर बात करता है, संगठन के उनके गठन करने की। तो यहाँ पर सही आंसर सही है, आमने सामने वाले यहाँ पर सारे के सारे सही हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है, चलिए देखते हैं। 39 ए कहता है समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता, विधिक सहायता। ऊपर मैंने आपको बताया ना कि 39 ए क्या कहता है, समान न्याय मिले सबको और गरीबों को फ्री में कानूनी सहायता मिले, तो ये तो सही है। अनुच्छेद 40 कहता है ग्राम पंचायतों का संगठन, ये भी सही है। 44 समान नागरिक संहिता कहता है, ये भी सही है। क्या 48 न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करता है? नहीं, अभी हमने देखा ये अलग कौन करता है, आर्टिकल 50 करता है। 48 के अंदर क्या है, कृषि एवं पशुपालन का संगठन करना, ठीक है। तो सारी चीजें आपकी क्लियर यहां पर हो जाएंगी। नेक्स्ट है, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा किस अनुच्छेद के माध्यम से श्रमिकों को प्रबंधन में भागीदारी सुनिश्चित करी गई है? और 2019 में यह आया है, हाल ही का प्रश्न है। श्रमिकों की प्रबंधन में भागीदारी कौन सा आर्टिकल कहता है? ऊपर हमने इसको कवर किया, आर्टिकल 43 ए इसको कहता है, ठीक है। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर यहां पर हो जाएगा, ऊपर मैंने आपको बताया। और देखिए कितनी बार आया है, वो 2019 में आया था, ये 2009 में आया है। संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा उद्योगों के प्रबंधन में कर्मकारों की भागीदारी का प्रावधान किया गया है? 43 पे नहीं करना है, 43 ए पर करना है। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर यहां पर हो जाएगा। 43 में क्या था? 43 में था आपके कि जो राज्य के कर्मकार हैं उनको अच्छी मजदूरी देना, उनके जीवन स्तर को बढ़ाना और साथ-साथ कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन देना, वो 43 में है। इनको इसके अंदर प्रबंधन के अंदर इनकी भी भागीदारी हो, वो 43 ए कहता है, ठीक है। बनते हैं ऐसे क्वेश्चन। अब देखिए ये क्वेश्चन 2020 में आया है, न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथकीकरण कौन करता है? तो हमने ऊपर पढ़ दिया आर्टिकल 50 करता है, और आप सभी जानते हैं आर्टिकल 50 डीपीएसपी का भाग है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? तो कौन सा है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से? आर्टिकल 51। किसका भाग है? डीपीएसपी का भाग है। भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का उल्लेख कहाँ मिलता है? तो ये हमें डीपीएसपी में मिलता है, आर्टिकल 51 में मिलता है, जैसा हमने ऊपर बात करी थी, ठीक है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के प्रति राज्य के उत्तरदायित्व का उल्लेख करता है? तो राज्य की परिभाषा मैं आपको ऊपर बता चुका हूं, कौन करता है उत्तरदायी कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए राज्य काम करे, डीपीएसपी करता है। आर्टिकल भी हम देख चुके हैं 51। इसीलिए मैंने आपको पहले ऊपर पूरी थ्योरी समझाई, एक एक आर्टिकल समझाया। देखिए किस तरीके के क्वेश्चन उन आर्टिकल से आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विदेश नीति से संबंधित है? विदेश नीति यानी कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से, तो कौन सा है वो? आर्टिकल 51, क्योंकि ये अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संबंधित है, उसकी अभिवृद्धि करनी है राज्य को, जो भी यहां पर सरकार होगी, ठीक है, ऑप्शन डी।
नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन संविधान के बयालीसवें संविधान द्वारा संशोधन के द्वारा नीति निदेशक तत्वों में नहीं जोड़ा गया था? तो इनमें से कौन सा है जिसे बयालीसवें संशोधन के द्वारा नहीं जोड़ा गया? राइट आंसर है समान आचार संहिता। समान आचार संहिता आपके अनुच्छेद 44 में है। जब हमारा संविधान बना था और जब लागू किया गया 1950 में, तो ये मूल संविधान का हिस्सा था, इसे इसके साथ नहीं जोड़ा गया। बाकी के जो आपके सारी चीज़ें हैं इनको बाद में जोड़ा गया था, चाहे वो शोषण से बच्चों और अल्पव्यों की सुरक्षा हो, इसे भी बाद में जोड़ा गया। समान न्याय और निःशुल्क कानूनी सलाह, ये भी बाद में जोड़ी गई, 39 ए के अंतर इसको जोड़ा गया। उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी, इसको भी बाद में जोड़ा गया। किसके तहत जोड़ा गया? इसको 43 ए के तहत इसे जोड़ा गया। तो इसे आपको याद करना है, क्वेश्चन यहां से बन जाते हैं, ठीक है। निम्न में से किसके शोषण के विरुद्ध अधिकार स्वीकृत हैं? तो किसके शोषण के विरुद्ध यहाँ पर अधिकार स्वीकृत किए गए हैं? तो देखिए, बच्चों के शोषण के विरुद्ध, स्त्रियों के शोषण के विरुद्ध और जनजातियों के शोषण के विरुद्ध। तो ऑप्शन आपके 1 2 3 यहाँ पर सही हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन एक राज्य का नीति निदेशक तत्व नहीं है? तो देखिए, इनमें से कौन सा है जो राज्य के नीति निदेशक तत्वों का भाग नहीं है? तो ऊपर मैंने आपको बताया आर्टिकल 45 याद कीजिए, जिसमें कहा गया था कि जो 6 वर्ष तक के बच्चे हैं उनकी अच्छी से देखभाल करने का भी काम कौन करेगा, राज्य को करनी है ऐसी व्यवस्था। ये अब कहा गया है 45 में। पहले इसमें 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा थी, लेकिन अब ये क्या है, अब ये मूल अधिकार है, अब ये इसके अंदर शामिल नहीं है। तो इसको आपको याद करना है, ठीक है। ये अब क्या है, ये डीपीएसपी नहीं है, ये अब एक मौलिक अधिकार है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का नीति निदेशक तत्व नहीं है? ध्यान रखेंगे वही वाला है कि 16 वर्ष की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, ये अब डीपीएसपी नहीं है, ये अब एक क्या है, मौलिक अधिकार है, ठीक है। निम्न में से कौन एक राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है? तो कौन सा है यहाँ पर सम्मिलित नहीं है जो नीति निदेशक सिद्धांतों में? अच्छा, पूछा है सम्मिलित है, तो आप देखते ही बता देंगे कि राज्य जो है वो देश के पर्यावरण संरक्षण और संवर्धन का प्रयास करेगा। जो राज्य होगा यानी कि सरकार से मतलब है, वो पर्यावरण के संरक्षण और उसके संवर्धन के लिए काम करेगी। बाकी की सारी चीजें आपकी क्या हैं, मौलिक अधिकार हैं, ठीक है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में से निम्न में से किसके बारे में संविधान शांत है? तो देखिए, हमारे जो डीपीएसपी हैं इसमें कर्मकारों को निर्वाह मजदूरी के बारे में बताया गया है, गरीबों को फ्री में कानूनी सलाह के बारे में बताया गया है, बालकों की प्रारंभिक शिक्षा जब तक वो 6 वर्ष की ना हो उन्हें प्राप्त करनी है, ये भी बोला गया है। ये सारे डीपीएसपी का पार्ट हैं। प्रौढ़ शिक्षा के बारे में डीपीएसपी के अंदर कहीं पर भी कुछ भी नहीं बताया गया है, ठीक है।
निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निदेशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया था? तो कौन सा बाद में जोड़ा गया था? ऊपर मैंने आपको बताया, याद कीजिए आर्टिकल 39 ए जो कहता है मुफ्त कानूनी सलाह, इसे बाद में जोड़ा गया था, ठीक है। 39 ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। आर्टिकल 39 ए के तहत इसको जोड़ा गया था, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। कब जोड़ा गया था? तो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में, ठीक है। बाकी सारे के सारे पहले से ही संविधान में थे, चाहे वो पंचायत, पंचायतों का संगठन हो आर्टिकल 40, गौवध निषेध यानी कि जो आपका पशुपालन से संबंधित है आर्टिकल 48 वो इसमें आ गया, समान नागरिक संहिता 44 ये पहले से थे, ये नहीं था, ठीक है। निम्न में से कौन सा नीति निदेशक तत्व है? तो इनमें से कौन है? तो आप देख देंगे प्रेस की स्वतंत्रता मौलिक अधिकार, विधि के समक्ष समानता मौलिक अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता ये भी आपका मौलिक अधिकार है, समान नागरिक संहिता डीपीएसपी का पार्ट है, 44 में आता है, ठीक है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा के अनुसार अदा किया जाएगा, ये किसने कहा था? तो नीति निदेशक तत्वों के बारे में, डीपीएसपी के बारे में एक स्टेटमेंट दिया गया था कि ये एक ऐसा चेक है जो बैंक अपनी सुविधा के अनुसार देगा, ये कहा था केटी शाह ने। ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और बिल्कुल सही भी बात है, ये चेक है पूरा का पूरा, इसके अंदर सारे महत्वपूर्ण आदर्श लिखे गए हैं, लेकिन इनको तो देने वाला है यानी कि जो बैंक है, अगर हम बात करें तो सरकारें हैं, राज्य सरकारें, ये उन पर उन पर डिपेंड करता है कि वो क्या-क्या चीज़ें इनमें से देना चाहते हैं। तो ये ऐसा चेक जो बैंक अपनी सुविधा के अनुसार देगा, ये कहा था केटी शाह ने, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के भाग चार में दिए गए निर्देशित सिद्धांतों में निम्न में से कौन सूचीबद्ध है? तो कौन सा है यहां पर आप देख लेते हैं। देखिए, समान कार्य के लिए समान वेतन, ये डीपीएसपी का पार्ट है, बिल्कुल पार्ट है, ठीक है। समान नागरिक संहिता, ये भी डीपीएसपी का पार्ट है। छोटे परिवार का मानदंड, ये इसमें शामिल नहीं है। प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा, ये भी संविधान का पार्ट है, तीन सौ इक्यावन आर्टिकल में दिया भी गया है, ठीक है, 350 में दिया भी गया है कि प्राथमिक स्तर तक मातृभाषा में शिक्षा दी जाएगी, लेकिन 350 डीपीएसपी का पार्ट नहीं है। डीपीएसपी आप जानते हैं 36 से लेकर इक्यावन तक है, तो यहां पर केवल जो शुरुआत के दो हैं ये डीपीएसपी में है, बाकी के आपके नहीं है, ठीक है, इसको आपको याद करना है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो हमारी एक सीरीज है जीके रिवीजन सीरीज, संविधान का हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक एक सिंगल वीडियो के अंदर हमने इसे कवर किया है डीपीएसपी का। यहां से आपके बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन अगर आपने इन तीन चीजों को कवर कर दिया, सबसे पहले ये जो सारे Previous Year Questions थे वो हमने देख लिए, दूसरा डीपीएसपी और जो मौलिक अधिकार हैं इनमें डिफरेंस वो हमने शुरुआत में देखा, और सारे डीपीएसपी मैंने आपको एक-एक आर्टिकल बहुत ही सिंपल और सरल भाषा में समझाने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा और डीपीएसपी से रिलेटेड अब आपका कोई भी प्रश्न कभी भी नहीं छूटेगा।
अगर आपको ये video पसंद आया है तो video को लाइक करें। अगर आप चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ video को शेयर करें। video आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। अगले video में हम बात करेंगे मौलिक कर्तव्यों के बारे में। Thank you friends.